आज इस वीडियो में हम म्यूचुअल फंड की बारीकियों के बारे में जानेंगे। टीवी पर आपने ऐड तो देखा होगा,
म्यूचुअल फंड निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।
Mutual fund sahi hain, पर म्यूचुअल फंड में क्या सही है? क्या केवल टीवी पे ऐड या चार वर्ड की लाइन पढ़ने के बाद हम डायरेक्ट म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दें? हमें क्या कारण देखने चाहिए कि हम म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करें? अगर आप एक नए इन्वेस्टर हैं या आप एक रिटायरमेंट तक के लिए एक प्लान में बनना चाहते हैं, या आपको म्यूचुअल फंड में ऐसा क्या है जो आप लॉन्ग टर्म तक उससे जुड़ें, ऐसी म्यूचुअल फंड में कौन सी क्वालिटीज़ हैं जो आपको जानना ज़रूरी है, तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाला हूं म्यूचुअल फंड की क्यों के बारे में, जिससे आपको अपने फ्यूचर के लिए जो आप अपने लिए कैपिटल जोड़ना चाहते हैं, अपने रिटायरमेंट के लिए आप पैसा जोड़ना चाहते हैं या आपने कोई गोल सेट किया है उसे पाना चाहते हैं, तो म्यूचुअल फंड ही क्यों सही विकल्प है, इस वीडियो में मैं आपसे उसके बारे में चर्चा करूंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाय दोस्तों, मेरा नाम है सनी, आप देख रहे हैं इम्पार्शन चैनल। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं थैंक्स बोलना चाहूँगा अनुपम जी को, जिन्होंने अभी लास्ट में मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें उन्होंने मेरे को काफ़ी इंकरेज किया और काफ़ी मेरी सराहना भी की। तो मुझे भी अच्छा लगता है जब आप लोगों का सपोर्ट मिलता है। साथ में मैं सागर जी का भी थैंक्स कहना चाहूँगा, जिन्होंने मुझे कमेंट करके मेरे उस वीडियो कंटेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा मेरे को प्रोत्साहन दिया। तो ऐसा ही प्यार आप लोगों का मेरे साथ बना रहे ताकि मैं आपके लिए और भी रिसर्च करके वीडियोज़ बनाऊँ। और अगर मेरी वीडियो में आपको कोई खामियाँ नज़र आती हैं तो आप उसको भी कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। यह एक ऐसा मंच है जहां हम आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर्स करते हैं, जो मुझे नॉलेज होती है वो मैं आपके साथ बांटता हूं। और आपके को भी अगर मेरी वीडियो में कुछ कंटेंट गलत लगता है तो आप ज़रूर उसे कमेंट करके बताएं ताकि मुझे भी आपसे कुछ सीखने को मिले। तो वीडियो को आगे शुरुआत करते हुए मैं आपको बताना चाहूँगा कि म्यूचुअल फंड में क्या-क्या पॉइंट्स आपको जानना ज़रूरी है। केवल चार वर्ड से ही नहीं पता कर सकते कि म्यूचुअल फंड क्या सच में सही है। दोस्तों मार्केट में इन्वेस्टमेंट के लिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। आप गोल्ड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप लैंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं और भी प्रॉपर्टीज़ में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, पर म्यूचुअल फंड में ही आपको इन्वेस्टमेंट क्यों करना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए? तो एक अच्छे इन्वेस्टमेंट में जो जो खूबी होनी चाहिए वो हमें अलग-अलग क्लासेस में नहीं मिलती, चाहे आप गोल्ड में इन्वेस्ट कर लेते हैं या किसी और भी स्कीम में। मगर अगर आप बात करते हैं म्यूचुअल फंड की, तो यहाँ म्यूचुअल फंड में हमें पांच तरीके से बेनिफिट्स मिलते हैं जो कि हमें और किसी इन्वेस्टमेंट में नहीं मिलते। सबसे पहले हमें इसमें मिल जाता है टैक्स एडवांटेज मिल जाता है, एक्सपर्ट मैनेजमेंट मिल जाता है, हमें सेफ्टी भी मिल जाती है, डिवर्सिटी मिल जाती है।
और एक अच्छे Investment में जो खूबियाँ होनी चाहिए वो समझ सारी की सारी खूबियाँ एक mutual फंड के प्लेटफॉर्म पे हमें नज़र आती हैं। हम कहीं भी इन्वेस्ट करने जाते हैं तो सबसे पहले हमारे माइंड में काफ़ी सारी काफ़ी सारे क्वेश्चंस होते हैं हमारी Investment को लेके कि जहां हम Investment कर रहे हैं क्या वो पैसा सिक्योर रहेगा। तो mutual फंड में ये सारी खूबियाँ आपको मिल जाती हैं, आपको टैक्स से राहत भी मिल जाती है, एक्सपर्ट्स की एडवाइस भी मिलती है जो आपके पैसे डूबने से आपको बचाते भी हैं और आपके पैसे को Liquidity की भी ऑप्शंस मिल जाता है जिससे आपको ज़रूरत पड़ने पे आपका पैसा आपको मिल भी जाता है। बहुत सारे Investment एक ही एसेट्स को इंपॉर्टेंस देते हैं, मगर यहाँ mutual फंड काफ़ी सारी एसेट्स को कवर करती है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम बात करते हैं एफडी Investment की, तो केवल डेप्ट पे लोकेट होती है, जबकि mutual फंड कई सारी एसेट्स को कवर करता है। अब एक सवाल आता है कि अगर ऐसे में आप एक नए इन्वेस्टर हैं या एक रिटायर्ड इन्वेस्टर हैं तो टैक्स के पर्पज से क्या mutual फंड में Investment सही विकल्प है? तो मैं यहाँ सबसे पहले क्लियर कर देता हूँ आपको कि mutual फंड में टीडीएस का कंसेप्ट नहीं था। नहीं था इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अब जो आपको कैपिटल गेन पे डिविडेंड मिलता है उस पे टीडीएस लगने लगा है, मगर बाकी जगह पे और टैक्स का कोई कॉलम नहीं होता। अभी भी यहाँ कैपिटल गेन पर टैक्स का कोई कंसेप्ट नहीं है। इसका सबसे बड़ा फायदा है, ऐसा नहीं है कि आप पहले बैंक में पैसा जमा करते हैं उसके बाद जो आपको छः महीने में या एक साल में इंटरेस्ट मिलता है उसे बचाने के लिए आप टीडीएस सर्टिफिकेट इकट्ठा करते रहते हैं, फिर उन्हें अपनी रिटर्न में सारे पेपर अटैच करके लगाते हैं। तो इन सारे झंझटों से आपको छुटकारा मिल जाता है। इसमें आपको कैपिटल गेन तभी लगता है जब आप इसमें से पैसा निकालते हैं। तो मान लीजिए अगर आपने दस साल तक Investment की है और दस साल तक आपको पैसे की ज़रूरत यहाँ नहीं पड़ती, तो दस साल तक के लिए आप टैक्स से बिल्कुल राहत है। आपको टैक्स के बारे में सोचने की यहाँ कोई ज़रूरत नहीं होती। आप जब पैसा विड्रॉल करते हैं उसी वक्त आपको उसका कैलकुलेशन करके उसमें से जो आपका प्रिंसिपल अमाउंट है वो हटाकर जितना भी आपने गेन किया है उस पर लॉन्ग टर्म के हिसाब से टैक्स कैलकुलेट करके आपको अपनी फाइल में शो करना होता है। और इससे मैटर नहीं करता कि इन 10 साल में आपका पैसा डबल हुआ, ट्रिपल हुआ, फोर टाइम हुआ, जितना भी हो जाए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं होती। और जबकि आमतौर पे क्या होता है, अगर पैसा आपने बैंक में डाल रखा है तो बैंक में आपको पैसा क्वार्टरली या छः महीने में या एक साल में जो आपको इंटरेस्ट मिलता है वो आपको हर साल अपनी एक्यूरेट इनकम में शो करना होता है। उसके बाद चाहे भले ही वो पैसा आपके कैश फ्लो में ना आया हो फिर भी आपको उस पर टैक्स देना पड़ता है। मगर यहाँ mutual फंड में ऐसा कुछ नहीं होता। यहाँ आपको टैक्स तभी कैलकुलेट करना होगा जब वो पैसा आप विड्रॉल करते हैं। जबकि जब आप जो बैंक में पैसा आप अर्न करते हैं, जो आपने अगर एफडी में डाल रखा है, जो आपको ब्याज में मिला है, वो जो पैसा आपका अकाउंट में शो हो जाता है, एफडी पे भी मिलने वाला इंटरेस्ट, भले ही आपने अभी विड्रॉल ना किया हो, आपने तीन साल की एफडी करा रखी हो, मगर उसमें ईयरली जो आपने इंटरेस्ट कमाया उसे आपको अपने इनकम में शो करना होता है हर साल। मगर यहाँ mutual फंड में अगर उसे हम कंपेयर करके देखें तो यहाँ ऐसा नहीं होता। यहाँ एक ही टाइम आपको उसे कैलकुलेट करना होगा जब वो आप उसे विड्रॉल करते हैं। तो यही mutual फंड का सबसे बड़ा फायदा होता है कि इसमें टैक्स एफिशिएंसी मिल जाती है। अब बात करते हैं S I P, S T P और एस डब्ल्यू पी में क्या टैक्स लगता है। तो एक नए इन्वेस्टर के लिए S I P, S T P और एस डब्ल्यू जानना बहुत ज़रूरी होता है कि हम सब बात तो करते हैं कि एसआईपी करा लेते हैं, एसआईपी करा लेते हैं, पर वो एसआईपी वास्तव में होता क्या है, इसके फंक्शंस कैसे काम करते हैं और एसआईपी, एसटीपी और एसडब्ल्यूपी क्या है, तो उसके बारे में मैं आपको यहाँ विस्तार से पूरी जानकारी देता हूँ। आशा करता हूँ कि आपको इससे समझने में और आसानी होगी। तो एसआईपी, एस एसटीपी और एसडब्ल्यूपी, इसमें टैक्स का पहलू समझने के लिए पहले आपको जानना होगा कि एसआईपी, एसटीपी और एसडब्ल्यूपी एक माध्यम है इन्वेस्ट करने का, जिसके माध्यम से आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं और पैसा निकाल भी सकते हैं। एसआईपी में आप धीरे-धीरे अपना Investment करते हैं। एसआईपी में बारह किस्तें, जब आप एसआईपी में 12 माह की किस्तें पेड करते हैं तब जाके वो एक किस्त कहलाती है। यानी कि आपको यहाँ बहुत समझना होगा कि आपकी एसआईपी की पहली किस्त कब होती है। जब आप अपनी 12वीं किस्त अदा कर लेते तब वो जाके पूरा 12 माह की किस्त एक मुश्त किस्त कहलाती है। पहली किस्त में 12 महीने होते हैं और दूसरी किस्त आपकी तब पूरी होती है जब आप अपनी ट्वेंटी फोर्थ एसआईपी पूरी करते हैं, तब जाके वो दो किस्त कहलाती है। पहली किस्त के जब 12 मंथ पूरे हो जाते हैं और दूसरी किस्त के जब 24 मंथ पूरे होते हैं तो टैक्सेशन आपकी एसआईपी में हर महीने की 12 किस्त के बाद लगता है। 12 किस्त के बाद आपको इसका टैक्स का बेनिफिट मिलता है। अब बात करते हैं एसटीपी की। एसटीपी यानी कि सिस्टमैटिकली ट्रांसफर प्लान, ये वो एक माध्यम है जिसकी सहायता से आप अपना पैसा डेप्ट में लगाते हैं और फिर धीरे-धीरे उसी पैसे को आप इक्विटी में ट्रांसफर कर देते हैं। तो इसमें आपको डेप्ट में और इक्विटी में भी टैक्सेशन को समझना जरूरी होगा। अगर कोई इंसान दोनों में ही लिक्विड फंड में अपना पैसा इन्वेस्ट करता है और अपने एक्सपर्ट मैनेजमेंट को कहता है कि, कि इसमें से थोड़ा-थोड़ा पैसा वो इक्विटी फंड में पैसा ट्रांसफर कर दे, तो यहाँ दोनों, तो इसमें दोनों का टैक्सेशन अलग हो जाता है। तो यहाँ आपके, आपको यहाँ दोनों के टैक्सेशन समझना जरूरी होंगे। डेप्ट में लगा जो पैसा होता है वो तीन साल तक के लिए नहीं टिकता, क्योंकि उसमें से आप धीमे धीमे थोड़ा थोड़ा पैसा निकाल कर इक्विटी में डालना शुरू कर देते हैं। तो इसमें लॉन्ग टर्म टैक्सेशन नहीं लगता क्योंकि इसमें पैसा पूरे तीन साल नहीं रुकता, इसी वजह से इसमें शॉर्ट टर्म टैक्सेशन लगता है। और जब ये पैसा इसमें से निकलकर चला जाता है इक्विटी में तो उसमें वो काफ़ी समय तक पड़ा रह सकता है, तीन साल से लेकर पाँच साल तक पड़ा रह सकता है या दस साल तक भी पड़ा रह सकता है। तो उसमें जो टैक्सेशन लगता है वो long term capital gain tax लगता है। यहाँ आपको समझ आ गया होगा एसटीपी कैसे वर्क करता है। अब बात करते हैं S W P, systematically withdrawal plan आपको कैसे काम करता है। इसमें क्या होता है कि जब आप अपना पैसा विड्रॉल करते हैं तो इसमें क्या होता है कि आपका मूल ज़्यादा निकलता है और उसमें रिटर्न जो होता है, जो आपने अर्निंग की है, सिर्फ उतने पोर्शन पे इसका डिविडेंड लगता है। तो इसमें जो आपका टैक्स लगता है वो बहुत कम लगता है, इसी वजह से ये आपको टैक्स एफिशिएंसी भी मिलती है, इसलिए इसमें आपको टैक्स का टीडीएस का भी बेनिफिट मिलता है। S I P, S T P और एस डब्ल्यू पी के बारे में मैं एक छोटी सी चीज़ और बताना चाहूँगा कि ज़रूरी नहीं कि आप इनकी बारीकी से पूरी डिटेल भी जांच करें। आजकल क्या हो गया कि आप अगर फंड्स में कहीं म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो आपके जो एक्सपर्ट एडवाइज़र होते हैं वो साल में आपको आपका स्टेटमेंट दे सकते हैं। अगर आप उनसे भी कह देंगे तो आपका वो कैपिटल गेन का स्टेटमेंट आपको निकाल के दे देंगे, या आप किसी ऐप के थ्रू भी Investment करते हैं तो वहाँ भी ऑप्शन मिलता है जिससे आप अपने कैपिटल गेन का Investment निकाल सकते हैं। उसमें उसमें बाकायदा सारी चीज़ें डिटेल में लिखी होती है, बस आपको उसकी कॉपी निकाल कर अपने अपनी आईटीआर के साथ अटैच करके आपको अपनी रिटर्न फाइल कर देनी है। अगर आपने पैसा एक साल से कम की अवधि में ही निकाल लिया है तो उसमें शॉर्ट टर्म Investment कहलाएगी और उसमें 15 परसेंट आपको टैक्स पेड करना होगा। और अगर आपने एक साल के बाद निकाला है पैसा और वो लॉन्ग टर्म है तो उसमें 10 परसेंट का आपको टैक्स देना होता है। लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म, यहाँ दो चीज़ें हैं। अब लॉन्ग टर्म में ज़्यादा फ़ायदा होता है, तो कैसे किसी Investment के साथ हम लॉन्ग टर्म रह सकते हैं। तो यहाँ हम बात करते हैं कि आप कैसे किसी एक अच्छे Investment के साथ लॉन्ग टर्म बने रह सकते हैं। तो वेल mutual फंड में एक सबसे अच्छी बात तो ये है कि आप किसी भी राशि से mutual फंड अपना स्टार्ट कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आप पहले कुछ सालों तक पैसा जोड़ें उसके बाद mutual फंड में पैसा इन्वेस्ट करें। ये mutual फंड में अपने में ही एक बहुत बड़ी खूबी है कि यहाँ इंसान एक सौ रुपये से भी अपनी सेविंग स्टार्ट कर सकता है। और अगर हम बात करते हैं आमतौर पर, मेरी एक यही कारण काफ़ी है mutual फंड से लव करने के लिए, क्योंकि आप इसे एक सौ रुपये से भी स्टार्ट कर सकते हैं। अब हम 135 करोड़ आबादी वाली कंट्री में रहते हैं, बहुत बड़ा मुल्क है। यहाँ नॉर्मली जितने भी इंसान अर्निंग करते हैं वो इतना तो कम से कम कमाते होंगे कि मिनिमम पाँच सौ रुपये तो आप बचा सकते हैं। अगर आप पाँच सौ रुपये भी नहीं बचा पा रहे हैं तो कम से कम आपको अपनी अर्निंग में इतना तो फोर्स करना चाहिए कि आप मंथली अपने पाँच सौ रुपये एक सेविंग करके चलें। अब बात करते हैं कि लॉन्ग अवधि तक अगर आपको जुड़ना है तो लॉन्ग अवधि तक अगर आप किसी Investment के साथ जुड़ना चाहते हैं तो उसके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट पहलू होता है रेगुलेशन। अगर मान लीजिए आप किसी सुनार के पास भी अगर अपनी Investment करते हैं, अव्वल में देखा गया कि बहुत से लोग किसी सुनार के पास भी मंथली अपना Investment लेके जाते हैं, वहाँ महीने की किस्त बांध देते हैं। और होता क्या है कि मान लीजिए वो दुकानदार किसी कारण से वो छः महीने में आठ महीने में ही अपनी दुकान बंद करके चला गया, तो यहाँ तो आपका पैसा डूब गया। तो mutual फंड में एक इसका यही बेनिफिट होता है कि आप इसमें लॉन्ग टर्म जोड़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ आपकी जो पैसे की Investment है उस पर नज़र रखता है, नज़र रखता है, वो सेबी रखता है, क्योंकि वो हर लिहाज से बहुत बारीकी से आपकी Investment पे नज़र रखते हैं ताकि इन्वेस्टर का पैसा यहाँ mutual फंड में सुरक्षित रहे। और यहाँ वो उन्हीं कंपनी को आपके सामने लेकर आते हैं जिनको आप आंख बंद करके 30 से 40, 50, 60 साल तक के आप उनके साथ वर्क कर सकते हैं, Investment कर सकते हैं। और वो कंपनी की इसीलिए हर बारीक से बारीक मोमेंट को ध्यान में रखकर ही पब्लिक का पैसा इन्वेस्ट करवाते हैं। हमने चिट फंड भी देखे थे, उसमें कोई रेगुलेशन नहीं था। एक Investment करने के लिए एक लंबी अवधि के लिए आपको पैसा जोड़कर खाली इन्वेस्ट ही नहीं करना होता है, आपको इन बातों का भी ध्यान रखना होता है कि जहां मैं पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूं क्या वो जगह सुरक्षित है, क्या मुझे वहां से निश्चित रिटर्न्स भी मिलेंगे। यही चीज़ें हमें mutual फंड में मैं बात कर रहा हूं कि यहाँ क्यों हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि यहाँ हमें रेगुलेशन बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है और हमें यहाँ सिक्योरिटी पर्पस, जो मेरा मेन मोटिव है कि mutual फंड में हमारा पैसा क्यों सेव रहता है, क्योंकि यहाँ से भी हमारे पैसों की अच्छी तरह से देख रेख करता है। तो आप किसी ऐसी कंपनी में अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं mutual फंड के थ्रू जहां आपको लगता है कि ये कंपनी लॉन्ग टर्म टिकेगी और ये काफ़ी सारे मानकों पे धरी खड़ी उतरती है, क्योंकि हमारे जो एक्सपर्ट्स होते हैं या जो आपके, तो इसीलिए mutual फंड में आप आंख बंद करके Investment कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से भी आपके पैसों की अच्छी तरह से निगरानी रखता है और यहाँ पैसा आपका सेफ रहता है। साथ में वो इस बात का भी ध्यान रखता है कि आपकी Investment में लगा हुआ पैसा डूबे नहीं और साथ में एक अच्छे रिटर्न्स के साथ आपको एक निश्चित अवधि के बाद वो पैसा वापस मिले। अब बात करते हैं कि अगर किसी कारणवश आपने एक एसआईपी आप चला रहे थे या आपकी किसी फंड्स में अच्छी खासी mutual फंड में Investment थी, पर बीच में अगर आप उसे रोक देते हैं तो क्या आपको घाटा होगा? वेल, दोस्तों, अगर आप बीच में mutual फंड में अगर आपने एसआईपी करा रखी है या आपने कोई एक मुश्त राशि इसमें डाली थी और उसके बाद आप रेगुलरली छः महीने या साल भर के गैप में एक मुश्त लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करते आ रहे थे, पर अब किसी कारण घर में कुछ क्राइसिस आ गए जिससे अब आप Investment रेगुलर नहीं कर सकते, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसा कर सकते हैं। mutual फंड आपको इसकी पूरी इजाज़त देता है। यही तो mutual फंड की खास बात है कि ये सारे फैक्टर्स को समझता है, इसलिए अगर आप उसे बीच में रोकते हैं तो आपको ये, आपको इसके ऊपर कोई पेनल्टी नहीं देनी होती। आप जब चाहें उसे फिर से दो महीने बाद, तीन महीने बाद रीस्टार्ट कर सकते हैं, आपको इसके लिए कोई एक्स्ट्रा पेनल्टी पेड करने की ज़रूरत नहीं होती। और रही बात लॉस होगा तो इसमें कोई लॉस नहीं होता, तो क्योंकि जितना पैसा आपने mutual फंड में लगा रखा है वो उतना तो प्रोग्रेस कर ही रहा है। बाकी जब आप बाद में फिर से इसे रीज्वाइन करते हैं, फिर से अपनी एसआईपी स्टार्ट करते हैं, फिर से लमसम अमाउंट डालना शुरू कर देंगे तो पैसा फिर से और भी ग्रो करने लग जाएगा। पर रही बात पेनल्टी की, तो ऐसा कुछ नहीं होता, अगर आप बीच में रोकना चाहें तो इसे रोक सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर हम mutual फंड में पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो क्या आपको उसके लिए एक्स्ट्रा कॉस्ट फ़ी पे करनी होती है? वेल, इसका जवाब होगा हाँ, आपको एक्स्ट्रा कॉस्ट फ़ी पे करनी होती है। अगर आपने कोई अपना लीगल एक्सपर्ट एडवाइज़र हायर कर रखा है तो आपको उसे कॉस्ट देनी होगी, या आप किसी ऐप के थ्रू भी अगर mutual फंड में Investment करते हैं तो उसका कुछ परसेंटेज वो ज़रूर आपसे चार्ज करते हैं। मगर यहाँ mutual फंड में एक और ख़ास बात है, अगर आपको टैक्स कैलकुलेशन या फीस से बचना है तो, और आपको mutual फंड की एक अच्छी जानकारी है, आपको शेयर्स की अच्छी जानकारी है, आपको इन्वेस्ट के बारे में आप उसकी बारीकियों को अच्छे से जानते हैं, तो mutual फंड आपको परमिशन देता है कि आप डायरेक्ट प्लान भी खरीद सकते हैं। कुछ mutual फंड आपको डायरेक्ट प्लान सेल करते हैं तो उससे आपको वो एक्स्ट्रा फीस नहीं देनी होगी, बशर्ते आपको mutual फंड के बारे में अच्छी जानकारी हो। तो आप इन खर्चों से तब बच सकते हैं अगर आप किसी से को हायर करते हैं या किसी ऐप के थ्रू परचेस करते हैं, Investment करते हैं, एसआईपी करते हैं, तो उसका थोड़ा सा परसेंटेज आपको यहाँ पेड करना होता है। हर एक के लिए ये एक्सपेंसेस अलग-अलग हो सकते हैं। एक सवाल यहाँ और आता है बहुत से लोगों के मन में कि आप कैसे सुनिश्चित कर सकते हैं अगर आप एक नए इन्वेस्टर हैं और रिटायरमेंट के बाद आपको एक अच्छा खासा हर महीने कुछ अमाउंट मिले, तो उसके लिए आप कैसे उसे सुनिश्चित कर सकते हैं। mutual फंड की यही खास बात है कि इसमें हर उम्र के लोगों के लिए आप प्रोडक्ट उसे दे सकते हैं, हर उम्र के लोगों के लिए इसमें एक अच्छा प्लान रहता है। एक अगर मैं मिडिल क्लास की ही बात करूँ तो एक मिडिल क्लास भी अगर इसमें एक रेगुलर टाइम से इन्वेस्ट करता आ रहा है और एक अच्छा इन्वेस्टर है तो उसे भी उसके रिटायरमेंट चालीस से पचास लाख रुपया मिल जाता है। अब अच्छा, यहाँ रिटायरमेंट पर्सन भी अलग-अलग हो सकते हैं। बहुत से रिटायरमेंट पर्सन ऐसे भी होते हैं जिनकी अदर सोर्स ऑफ इनकम भी होती है, मतलब कि वो बिजनेसमैन भी हो सकते हैं। आपकी इनकम में आपको अगर मान लीजिए आपकी प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा हैं, कुछ आपने रेंट पे दे रखी है तो वो भी आपको अदर सोर्स से इनकम आ रही है, एग्रीकल्चर इनकम से भी आ सकती है। तो यहाँ आपको ये देखना होगा कि जो आपको चालीस पचास लाख रुपया मिला है तो वो उसे आप कैसे उसे अपनी मंथली इनकम में रखना चाहते हैं। तो देखिए, मैं इसके लिए यहाँ आपको एक सलाह दूंगा। जाहिर सी बात है कि जब आपको चालीस से पचास लाख रुपया मिलेगा तो डेफिनेटली उस समय तो आपको यूज़ करना नहीं होगा। तो आप एक यहाँ आइडिया लगा सकते हैं कि आपको इस ईयर टोटल आपको कितने खर्चे की ज़रूरत है। औसतन मान लीजिए कि आपने पचास लाख है, उसमें से आपने पाँच लाख पचास लाख है, उसमें से पाँच लाख रुपया आपने लिक्विड उसमें इन्वेस्ट कर दिया है, लिक्विड फंड में डाल दिया है, बाकी के दस लाख रुपया या पंद्रह लाख रुपया डेप्ट में डाल दिया है, बाकी का पैसा आप इक्विटी में डाल कर रखें। सारे पैसे एक साथ ना लें। आपने पहले साल का देख लेना है कि मेरे को साल का कितना खर्चा है, उसके हिसाब से आप अपना पाँच लाख रुपया लिक्विड में डाल दें, कुछ पैसा आप डेप्ट में छोड़ दें और बाकी का पैसा इक्विटी में डाल दें। इससे बेनिफिट क्या होगा, आपको हर महीने जो पैसे की दरकार रहेगी बीस हज़ार या पच्चीस हज़ार या पचास हज़ार, जो भी आपको मंथली रिक्वायरमेंट है आप लिक्विड फंड में से निकाल सकते हैं जब एनी टाइम। उसके बाद अगर आपको मान लीजिए कोई क्राइसिस आ जाता है या पैसे की ऐसे ज़रूरत पड़ जाती है तो लिक्विड फंड के बाद आपके पास डेप्ट फंड का भी एक ऑप्शन रहता है। इसका बेनिफिट क्या होगा कि आपका जो इक्विटी में पैसा पड़ा है वो तब तक अगले तीन से चार साल में और ग्रो कर जाएगा, यानी कि आप पैसे से पैसा भी कमा लेंगे। अब बात करते हैं नॉमिनीज़ की। जैसे कि बैंक में ही होता है कि हम अपना नॉमिनीज ऐड कर सकते हैं, तो क्या mutual फंड में भी हम अपने नॉमिनीज ऐड कर सकते हैं? तो वेल दोस्तों, मैं यहाँ बताऊंगा कि mutual फंड में भी हम नॉमिनीज ऐड कर सकते हैं। जैसे कि सॉरी जैसे कि बैंक में होता है कि हम एक फॉर्म भरते हैं तो उसमें हमें बैंक में अपना एक नॉमिनी देना होता है, तो यही ऑप्शन आपको mutual फंड में मिलता है। मगर अगर बैंक के नॉमिनी से हम mutual फंड के नॉमिनीज के फंक्शंस की बात करें तो ये उससे काफ़ी बेहतर है। क्यों बेहतर है? क्योंकि इसमें आप एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन नॉमिनीज ऐड कर सकते हैं। और बैंक में क्या होता है कि आप एक ही नॉमिनीज ऐड कर सकते हैं। ये फीचर्स आपको mutual फंड में इससे बेहतर मिलता है, आप तीन नॉमिनीज ऐड कर सकते हैं। अब एक और सवाल कि यहाँ ज़रूरी नहीं कि आप ब्लड रिलेशन वाला ही नॉमिनीज ऐड कर सकते हैं, आप अपने ट्रस्ट, नॉमिनीज का मतलब होता है कि भरोसे के आदमी को, तो आप अपने भरोसे के आदमी जो आपको लगता है कि लीगली ये बिल्कुल सही है मेरे लिए, ये मेरे पैसों के साथ कोई गलत व्यवहार नहीं करेगा और इनको मिसयूज़ नहीं करेगा, आप उनका नाम दे सकते हैं। और साथ में आप यहाँ ये भी डिसाइड कर सकते हैं कि किसको कितना परसेंटेज मिलेगा। अगर मान लीजिए आपने तीन नॉमिनीज ऐड कर दीजिए, अपने फादर को, वाइफ को और एक अदर पर्सन को भी आपने ऐड कर दिया, तो किसको कितना हिस्सा मिलेगा वो भी आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। तो mutual फंड में ये बहुत सारी बातों को ध्यान में रखकर ही इसे डिज़ाइन किया गया है। बहुत सारे फंक्शंस इसमें दिए गए हैं जो कि आपकी Investment को हर तरीके से काफ़ी सारे फंक्शंस प्रोवाइड करता है। अब बात करते हैं क्या केवल ब्लड रिलेशन वाले को ही नॉमिनीज बनाया जा सकता है या अदर पर्सन को भी। तो यहाँ mutual फंड में ये भी ऑप्शन मिलता है कि आप अपने ट्रस्ट के बंदे को, वो आपका घर का भी हो सकता है और बाहर, बस ये ध्यान में रहना चाहिए कि वो बंदा आपके पैसों को, अगर आपको कल को कुछ हो जाता है तो जो आपके लीगल बंदे हैं, जो कि मान लीजिए अभी किसी कारण से आपने एक नॉमिनीज का नाम डाला, अपने बच्चों का नाम डाला, बट वो अभी बड़े नहीं हुए हैं तो इसलिए आपने एक अपने अदर पर्सन को डाल दिया है, खुदा ना खास्ता आपको कल को कुछ हो जाता है तो वो पर्सन इतना ट्रस्टेबल होना चाहिए कि जब वक्त पड़े और वो पैसा आपके बच्चों को वो पूरा का पूरा अमाउंट आपके बिहाफ पे, आपके अब्सेंस में वो उन्हें ही दे, उसका मिसयूज़ ना करे। तो ऐसे बंदों को ज़रूर ऐड करें। दोस्तों अगला वीडियो मेरा ज़रूर देखिएगा। अगला वीडियो मैं उन Mutual Funds के ऊपर बनाने वाला हूँ जिसमें आप अच्छे शॉर्ट टर्म में पाँच सौ रुपये से Investment अपने स्टार्ट कर सकते हैं, और अगर आप लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कौन सा शेयर्स होगा mutual फंड में जिसमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। तो मेरे Channel को प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखें, भूलिएगा मत बेल आइकन को दबाना, और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा क्योंकि उसी से मुझे प्रेरणा मिलती है। Thank you.